बारूद से खेलोगे तो तुम सबको क्या लगता है तुम सब बच जाओगे? इतने चिथड़े उड़ेंगे कि गिन नहीं पाओगे।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल Review Bazaar में एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कमाई कर रही तेलुगु सिनेमा की फिल्म Waltair Veerayya और Veera Simha Reddy के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में। Varisu और Thunivu इंडियन बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल कर रही है और क्या ये दोनों ही फिल्में ओवरसीज में भी इस साल की हाईएस्ट ग्रोसर फिल्म बनी है या नहीं, इस बारे में साथ ही साथ बात करने वाले हैं दोस्तों सुपरस्टार शाहरुख खान की मच अवेटेड फिल्म Pathaan के बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन और इस फिल्म के एडवांस के बारे में। इस फिल्म ने दोस्तों अपनी रिलीज के पहले ही केजीएफ चैप्टर 2 के रिकॉर्ड्स को तोड़ दिया है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी इस फिल्म का इंतजार बेसब्री से कर रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं गोपीचंद मालिनेनी के डायरेक्शन में बनने वाली action thriller film Veera Simha Reddy के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, जिसके लीड में आपको एनबीके यानी कि बालाकृष्ण नंदमुरी, श्रुति हसन, दुनिया Vijay और वारालक्ष्मी शरद कुमार नजर आने वाले हैं। दोस्तों बताते चले आपको कि इस एक्शन फिल्म को ऑडियंस की तरफ से अपने पहले दिन तो इस साल की one of the best opening मिली और इस फिल्म ने तमिल, बॉलीवुड, हॉलीवुड सभी फिल्मों के रिकॉर्ड्स को इस साल तोड़ दिया। अपने पहले ही दिन 33 करोड़ 60 लाख रुपए की धमाकेदार ओपनिंग लेने वाली इस फिल्म ने शुरुआती तीन दिनों में ही 50 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर दिया था। अपने पहले संडे इस फिल्म ने 12 करोड़ रुपए कमाए थे। तो वहीं दोस्तों अपने पहले मंडे यानी कि कल इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर स्ट्रांग होल्ड करते हुए 9 करोड़ रुपए कमाए हैं। आज दोस्तों इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर यह छठा दिन है और आज भी यह फिल्म लगभग साढ़े आठ से नौ करोड़ रुपए के आंकड़े को टच कर रही है। ऐसे में दोस्तों इस फिल्म का टोटल कलेक्शन बयासी करोड़ रुपए का इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर हो चुका होगा। चार दिनों में ही दोस्तों ये फिल्म 110 करोड़ रुपए कमा चुकी थी। कल और आज के कलेक्शंस को मिलाकर यह फिल्म 130 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर रही है। और इसी के साथ दोस्तों Veera Simha Reddy एनबीके के करियर की one of the biggest grosser फिल्मों की लिस्ट में शामिल हो चुकी है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर फिल्म Thunivu के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, जिसका डायरेक्शन किया है एच विनोद ने और Thala Ajith Kumar की यह फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर कई सारे रिकॉर्ड्स अपने नाम करती हुई नजर आ रही है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि Thunivu जो कि एक एक्शन ड्रामा फिल्म है और इस फिल्म में बैंक रॉबरी के ऊपर बताया गया है। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर जहां अपने पहले दिन तो इस साल की one of the biggest opening मिली और तमिल बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन 25 करोड़ रुपए कमाए। शुरुआती चार दिनों में ही ये फिल्म 60 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी थी। तो वहीं दोस्तों अपने पांचवें दिन इस फिल्म ने 11 करोड़ 90 लाख रुपए कमाए। छठे दिन दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शंस यानी कि कल अपने पहले मंडे में इस फिल्म ने 10 करोड़ रुपए कमाए हैं। तो वहीं दोस्तों आज ये फिल्म अपने सातवें दिन भी बॉक्स ऑफिस पर लगभग 8 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। ऐसे में दोस्तों इस फिल्म का शुरुआती 7 दिनों का collection Indian net box office पर 85 करोड़ रुपए का हो चुका है। ओवरसीज से दोस्तों ये फिल्म 45 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी है, जबकि दोस्तों ऑल इंडिया ग्रॉस पर यह फिल्म लगभग 100 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी है। ऐसे में दोस्तों ये फिल्म 150 करोड़ रुपए की कमाई तो सिर्फ शुरुआती 7 ही दिनों में कर चुकी है और Thala Ajith Kumar के करियर की one of the biggest grosser फिल्मों की लिस्ट में शामिल हो चुकी है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर अब अगली फिल्म यानी कि Varisu के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Varisu जिसका डायरेक्शन किया है वामसी पैडीपल्ली ने और इस फिल्म के लीड में आपको Thalapathay Vijay के अलावा रश्मिका मंदना और प्रकाश राज भी नजर आए हैं। बता दें चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को भी अपने पहले दिन तो जहां 26 करोड़ 70 लाख रुपए की धमाकेदार ओपनिंग मिली, जो कि इस साल तमिल बॉक्स ऑफिस पर one of the biggest opening है। अपने दूसरे दिन इस फिल्म ने 11 करोड़ 55 लाख रुपए कमाए। तीसरे दिन भी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छा होल्ड करते हुए 10 करोड़ 10 लाख रुपए कमाए। लेकिन दोस्तों इस फिल्म के चौथे और पांचवें दिन के कलेक्शंस में काफी अच्छे ग्रोथ देखने को मिली और इस फिल्म ने अपने चौथे दिन 18 करोड़ 40 लाख रुपए कमाए, अपने पहले संडे में कमाए हैं 21 करोड़ रुपए। तो वहीं दोस्तों अपने छठे दिन यानी कि कल इस फिल्म ने 15 करोड़ रुपए कमाए हैं। और इसी के साथ ये फिल्म Thalapathay Vijay की एक और 100 करोड़ film Indian net box office पर बन चुकी है और 102 करोड़ 25 लाख रुपए की कमाई शुरुआती 6 ही दिनों में कर चुकी थी। लेकिन अगर बात की जाए इस फिल्म के आज यानी कि अपने सातवें दिन के कलेक्शंस की, तो दोस्तों आज भी ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी कमाई करती हुई नजर आ रही है और आज की जो इस फिल्म की एडवांस है वही 6 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी है, जबकि दोस्तों ऑक्यूपेंसी के हिसाब से यह फिल्म आज भी 13 करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करती हुई नजर आ रही है। इसी के साथ इस फिल्म का टोटल कलेक्शन 115 करोड़ रुपए का इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर हो चुका होगा और इससे दोस्तों ये फिल्म 40 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर चुकी है। यही वजह है दोस्तों कि इस फिल्म का जो टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वह लगभग 170 करोड़ रुपए के आंकड़े को इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस और world wide gross box office पर पार कर रहा है। बात की जाए दोस्तों यहां पर अब अगली फिल्म यानी कि Waltair Veerayya के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, जिसके लीड में दोस्तों आपको मेगा स्टार चिरंजीवी और मास महाराजा रवि तेजा नजर आने वाले हैं। और दोस्तों बॉबी कोहली के डायरेक्शन में बनने वाली ये भी एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जो कि ऑडियंस को काफी पसंद आ रही है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि Waltair Veerayya जिसमें आपको मास महाराजा रवि तेजा और चिरंजीवी सर की बेहतरीन फेस ऑफ देखने को मिलने वाला है। इस फिल्म ने भी अपने पहले दिन 30 करोड़ रुपए की धमाकेदार ओपनिंग इंडियन बॉक्स ऑफिस पर ली। दूसरे दिन दोस्तों इस फिल्म ने 20 करोड़ कमाए, तो वहीं दोस्तों अपने तीसरे दिन इस फिल्म ने 21 करोड़ रुपए कमाए। लेकिन दोस्तों कल इस फिल्म ने अपने चौथे दिन बॉक्स ऑफिस पर काफी स्ट्रांग होल्ड करते हुए 16 करोड़ रुपए की कमाई करके इंडियन बॉक्स ऑफिस पर चल रही सभी फिल्मों को पीछे कर दिया है और कल भी इस फिल्म के कलेक्शंस काफी बढ़िया रहे हैं। शुरुआती चार ही दिनों में यह फिल्म छियासी करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर कर चुकी थी। लेकिन अगर बात की जाए इस फिल्म के आज के कलेक्शंस की तो दोस्तों फाइनली इस फिल्म को आज ऑडियंस की तरफ से जिस तरह का शानदार रेस्पॉन्स मिल रहा है, इस फिल्म की जो एडवांस है वो छह करोड़ से ज्यादा की है। यही वजह है दोस्तों कि यह फिल्म आज अपने पांचवें दिन भी लगभग तेरह करोड़ रुपए की कमाई इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर कर रही है। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर जहां निन्यानवे करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर चुका होगा और फाइनली ये फिल्म सौ करोड़ के क्लब में शामिल हो चुकी होगी। तो वहीं दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म शुरुआती तीन ही दिनों में एक सौ चार करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर चुकी थी। कल और आज के कलेक्शंस मिलाकर दोस्तों ये film world wide box office पर एक सौ चालीस करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर रही है। यानी कि दोस्तों पांच ही दिनों में चिरंजीवी सर की इस कमबैक फिल्म ने सभी रिकॉर्ड्स को तोड़ दिया है। बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म एक बड़ी ब्लॉकबस्टर बनती हुई नजर आ रही है। बात की जाए दोस्तों यहां पर अब अगली फिल्म यानी कि Pathaan के बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन के बारे में, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Pathaan जिससे कि सुपरस्टार शाहरुख खान काफी दिनों बाद बॉक्स ऑफिस पर अपनी वापसी कर रहे हैं, बड़ी स्क्रीन पर देखने के लिए उनके फैंस काफी एक्साइटेड है और उम्मीदें हैं दोस्तों कि सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन में बनने वाली Pathaan बॉक्स ऑफिस पर सभी रिकॉर्ड्स को तोड़ देगी। अगर बात की जाए दोस्तों Pathaan की, तो दोस्तों Pathaan के टीजर को काफी जबरदस्त रेस्पॉन्स मिला, ट्रेलर को दोस्तों टेरिफिक रेस्पॉन्स मिल चुका है, गाने भी इस फिल्म के धूम धमाकेदार और ब्लॉकबस्टर रहे हैं। यही वजह है दोस्तों कि Pathaan को लेकर ऑडियंस के बीच में जो बज़ है वो काफी ज्यादा है। ऑडियंस दोस्तों इस फिल्म को सिर्फ इंडिया नहीं ओवरसीज में भी काफी पसंद करने वाली है। यही वजह है कि इस फिल्म की जो एडवांस शुरू की गई है उसमें ही इस फिल्म ने के जी एफ टू जैसी बड़ी फिल्म के रिकॉर्ड्स को जर्मनी बॉक्स ऑफिस पर तोड़ दिया है। अगर बात की जाए अभी तक के टोटल की, तो दोस्तों बता दे चले आपको कि सिर्फ जर्मनी में ही इस फिल्म ने अभी तक दो करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली है। यूएसए, कनाडा और फ्रांस में भी इस फिल्म को काफी अच्छी एडवांस मिल चुकी है और यही वजह है कि यह फिल्म चार मिलियन डॉलर के आंकड़े को अपने पहले ही दिन पार करती हुई नजर आ रही है। तो वहीं दोस्तों अगर बात की जाए यहां पर इस फिल्म के इंडियन बॉक्स ऑफिस की, तो दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का जो अभी तक का टोटल एडवांस कलेक्शन है वो लगभग चार करोड़ रुपए के आंकड़े को टच करता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में दोस्तों Pathaan इंडियन बॉक्स ऑफिस पर और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर अपनी रिलीज के पहले ही पंद्रह करोड़ रुपए तक के आंकड़ों को पार करती हुई नजर आ रही है। तो वहीं दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर जिस तरह से इस फिल्म को रेस्पॉन्स मिल रहा है, यह फिल्म पिछले आठ सालों में रिलीज होने वाली इंडियन बॉक्स ऑफिस पर बॉलीवुड की सबसे बड़ी फिल्म बन सकती है और लगभग अस्सी करोड़ रुपए तक की ओपनिंग दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर ले सकती है। अब देखना यही है दोस्तों कि सुपरस्टार शाहरुख खान, Deepika Padukone, जॉन अब्राहम और सलमान खान जैसे बड़े स्टार्स इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर कितनी बड़ी ओपनिंग दिला पाएंगे। आपको दोस्तों क्या इस फिल्म का इंतजार है या नहीं, हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और बॉक्स ऑफिस बॉलीवुड और साउथ से जुड़ी सभी बड़ी अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।